आज मैं आपके सामने एक ऐसी रेसिपी लाई हूँ जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके मन को भाती है और सबको बहुत बहुत पसंद आती है। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SGfoodworld में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए सेव पूरी की रेसिपी। इस street foodrecipe को आप घर पर आसानी से बना सकते हैं बहुत ही कम Ingredients के साथ, और जब आप बनाएंगे तो ये झटपट ख़त्म हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए SGfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। सेव पूरी बनाने के लिए Ingredients देख लेते हैं। आपको लेना है एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, दो आलू जिसे boiled कर लेना है और फिर चॉप कर लेना है। सेव लेनी है, ये बारीक सेव आपको मार्केट में मिल जाएगी। दही लेना है आधा कप यानी कि 100 एम एल। पूरी लेनी है, ये सूजी और मैदे से बनी हुई पूरी है, ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगी। थोड़ा सा Hara Dhaniya जिसे चॉप कर लेंगे, थोड़े Anar के दाने, एक नींबू। मसालों में आपको लेना है एक चौथाई टीस्पून नमक और लेनी है Hari Chutney, एक चौथाई टीस्पून जीरा, Imli ki chutney, Kala Namak- एक चौथाई टीस्पून, एक चौथाई टीस्पून ही Chaat Masala. अब एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे boiled आलू जो हमने चॉप करके रखे हैं। साथ ही साथ ऐड कर देंगे चॉप किया हुआ प्याज। साथ ही ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं इसकी जगह। एक चौथाई टीस्पून काला नमक, एक चौथाई टीस्पून सफ़ेद नमक। आप नमक की क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा या कम कर सकते हैं। अच्छे से मैश कर लेंगे हाथ से। अब सर्विंग प्लेट लेंगे और उसमें रखेंगे पूरी। ऊपर से ऐड करेंगे एक एक चम्मच जो मसाला हमने रेडी किया आलू प्याज का। सेव पूरी बनाने का सबका तरीका अलग है, पर इस तरीके से बनाने पे ये सेव पूरी बहुत ही टेस्टी बनती है और आसानी से भी बन जाती है। अब ऐड करेंगे ऊपर से टमाटर जो हमने चॉप करके रखा है।
अब ऐड करेंगे Hari Chutney. ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है सेव पूरी को। ये हरे धनिए से बनती है और इसकी रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। साथ ही ऐड करेंगे Imli ki chutney. ये खटमीठा टेस्ट देती है सेव पूरी को और इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। ऊपर से ऐड करेंगे दही। स्प्रिंकल करेंगे सेव, यानी कि बारीक भुजिया। हर एक पूरी पे अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे बारीक भुजिया। आपके पास घर पे अगर मोटी भुजिया है तो आप वो भी ले सकते हैं। ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे Chaat Masala, इससे खटमीठा टेस्ट आएगा सेव पूरी में। सेव पूरी को गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। सेव पूरी को और कलरफुल बनाएंगे और ऐड करेंगे कुछ Anar के दाने। हर एक सेव पूरी पे डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। बहुत ही crispy और टेस्टी सेव पूरी रेडी है आपके मुंह में जाने के लिए। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इतनी इजी और टेस्टी रेसिपी को। भूलिएगा मत शेयर करना मेरे साथ सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.